हेलो एवरीवन, नमस्कार। UPSC Prelims 2022 कंप्लीट हो चुका है। पेपर वन और पेपर टू को देखने और एनालिसिस करने के बाद कई सारी क्यूरियोसिटी आपके मन में होगी और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्यूरियोसिटी होगी कि कट ऑफ इसकी क्या हो सकती है। हालांकि यूपीएससी की कट ऑफ को प्रिडिक्ट करना भी अपने आप में इम्पॉसिबल सा टास्क है, लेकिन एक फिर भी एक आइडिया, जो जनरल आइडिया है वो आप लगाया जा सकता है। देखो, पिछली बार जो कट ऑफ थी, अगर आपको ध्यान हो, 2021 में जनरल कैटेगरी में 87.54, ईडब्ल्यूएस में अप्रोक्सीमेटली सेवन पॉइंट हाफ जो है वो डाउन थी, 80.14, ओबीसी 84.85, एससी 75.41, एसटी 70.71 और वेरियस जो डिसेबल्ड कैटेगरी के अंदर है ये कट ऑफ रही थी। 2022 में क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें हुई है जो इस बार में भी, पहली बात तो आपने पेपर को अज्यूम किया होगा, पेपर 2021, 2020 या 2017 के बाद जो ट्रेंड चेंज हुआ है उन पेपर में सबसे डिफ़िकल्ट पेपर में से एक है। भले ही हम बाहर से कुछ भी कहते रहे, एग्जामिनेशन हॉल में जो प्रेजेंस ऑफ माइंड होता है उसको कहीं ना कहीं डिस्टर्ब किया होगा अगर आपका सेट नंबर ए था, क्योंकि इकोनॉमिक्स से स्टार्ट हुई थी और इकोनॉमिक्स के जो क्वेश्चन है ये डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं थे, आपको ग्राउंड पे यानी जो बेसिक नॉलेज है वो होनी चाहिए, अदरवाइज ये क्वेश्चन जो है वो क्रैक नहीं हो रहे। पहला। दूसरा फैक्टर, इन्होंने जो एक नया इनोवेशन किया है वो खतरनाक वाला है, वो है पेयर वाला, कि भाई ये पेयर करेक्ट है, ये पेयर करेक्ट नहीं है। तो उसका क्या मतलब होता है, अगर ये पेयर वाला जो इन्होंने इनोवेशन किया है या जो इनको आइडिया कहीं से आया है, तो ये जो कंसेप्ट होता है पेयर वाला, इसमें आपको 101% श्योर होना पड़ेगा, तभी आप एक तरीके से इसको टिक कर पाएंगे, अदरवाइज ये टिक नहीं होता। जैसे मैं एक क्वेश्चन कोई देखता हूँ, ये वाला, ठीक है, पेयर वाला जो कंसेप्ट है इसका मतलब ये है कि आपको इन चारों में श्योर शॉट होना पड़ेगा, अदरवाइज गेस नहीं हो रहा है। तो इसका मतलब है कि एलिमिनेशन का जो थोड़ा बहुत चीज़ें हैं वो कहीं ना कहीं डिफ़िकल्ट क्रिएट करती है। हालांकि अभी भी इसके अंदर ज्योग्राफी का पोर्शन, पॉलिटी का पोर्शन, कुछ हिस्ट्री का सिलेक्टेड, मैं कंप्लीट हिस्ट्री का नहीं बोल रहा हूँ, कुछ हिस्ट्री के क्वेश्चन, साइंस एंड टेक्नोलॉजी के क्वेश्चन, ये थोड़े से ईजी कैटेगरी के अंदर आप काउंट कर सकते हैं। इकोनॉमिक्स टफ है, डेफिनेट सी बात है, वो एक तरीके से आपको नॉलेज होनी चाहिए। हिस्ट्री का जो मेडाइवल और एंशिएंट हिस्ट्री है वो टफ है, जो ब्रेक नहीं हो रही है और जो हमने कभी सुने भी नहीं होंगे, राइट। इसके अलावा इकोनॉमिक्स में जो सेकंड पार्ट आता है, जो 61 के बाद का पार्ट है, वहाँ पर थोड़ा इजी आपको नज़र आएगा। तो ओवरऑल अगर आप पेपर को ऑब्जर्व करेंगे तो इसमें तीन इंपॉर्टेंट फैक्टर मुझे जो ओवरऑल लगे हैं। पहला, 2021 के कंपेयर में डिफ़िकल्ट था, एलिमिनेशन नहीं हो रहा है। सेकंड जो है वो पेयर वाला जो कंसेप्ट इन्होंने 5-7 सवाल पूछे हैं, इसने पेपर को थोड़ा और कॉम्प्लिकेटेड कर दिया है। और थर्ड जो मोस्टली इग्नोर किया होगा कि अभी भी 2022 में भी सी सेट में बहुत सारे बच्चे फेल कर रहे हैं, ये रियलिटी है। तो ओवरऑल हमारा एस्टिमेशन जो है वो गलत भी हो सकता है, सही और गलत ये तो यूपीएससी डिसाइड करेगा, बट मुझे लगता है कि 87.54 से भी डाउन चली जाएगी और ये डाउन में भी 4 से 5 नंबर यानी 83 84 एग्जैक्टली हो सकता है, बिटवीन 83 84। तो 83 84 उसके अकॉर्डिंग आप जो अपने अपने कैटेगरी में कट ऑफ को डिक्रीज़ करेंगे। आपसे रिक्वेस्ट है कि आप अपना स्कोर ज़रूर नीचे कमेंट करिए, खासकर जीएस और एज वेल एज सी सेट के अंदर भी। इसके अलावा तीन चार क्वेश्चन ऐसे हैं इसके अंदर आपने किसी भी कोचिंग की आंसर की देखी होगी, लेकिन वो भी डिस्प्यूटेड मानेंगे और वो भी ये मानेंगे कि नहीं इसका कुछ भी हो सकता है। तो आपका स्कोर थोड़ा ज़्यादा होना चाहिए, 83 84 तो यूपीएससी का ऑफिशियल स्कोर होगा, लेकिन आपका स्कोर उससे 2-3 नंबर ज़्यादा होना चाहिए। रीज़न क्या होता है कि आप अब जो मैच कर रहे हैं और आपका जो फाइनल स्कोर होता है उसमें जनरली आप कम ही देखेंगे, कम नंबर देखेंगे, 1-2 नंबर, क्योंकि डिस्प्यूट होते हैं 2-4 क्वेश्चन में, तो वो रॉन्ग होने की पॉसिबिलिटी हो सकती है। तो ओवरऑल ऑफिशियल कट ऑफ 83 84 के बीच में रिलाई कर सकते हैं जनरल के लिए, बाकी आप अपने अपनी कैटेगरी में डिवाइड करेंगे उसके अकॉर्डिंग प्लस माइनस कर सकते हैं। और इसके अलावा जो आपका जो स्कोर है वो थोड़ा सा एक्स्ट्रा होना चाहिए, 2-3 नंबर एक्स्ट्रा होने चाहिए, ताकि एक दो डिस्प्यूट क्वेश्चन रॉन्ग हो तब भी आप सेफ पोजीशन के अंदर हो। इसके अलावा ये जो बीच वाली सिचुएशन होती है ना, जैसे एक है 75, मान लेते हैं जनरल में 75 आ रहे है, वो ऑटोमेटिकली बाहर 75 से नीचे नहीं जाएगी, मैं रेयर से रेयरेस्ट केस मान लेता हूँ। और दूसरा 95 प्लस वो भी सेफ है, तो ये तो हो गए 75 से नीचे वाला बाहर, 95 प्लस या 101% श्योर, इनको दिक्कत ही नहीं है। अब जो उसके बीच में है ना, ये जो 20 नंबर वाले हैं, ये सबको कन्फ्यूजन के अंदर है। बट मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि आप फिलहाल कोई अगर आप इनमें हैं या तो 95 प्लस है तो आप डेफिनेटली जो भी आपका प्रोसीजर कंटिन्यू करिए, अदरवाइज़ आप मेंस की तैयारी स्टार्ट करिए। अगले 15-20 दिन में नेक्स्ट 20 टू 22 डेज़ के अंदर आपका रिजल्ट जो है वो देखने को मिलेगा। लास्ट जून से पहले पहले, यानी जून एंड से पहले रिजल्ट आपका आ जाएगा। थैंक यू ऑल, जय हिंद।